सो हेलो एंड नमस्ते दोस्तों, मैं अयान आपके अपने चैनल Toponu पे एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो आज का हमारा टॉपिक है जो ये आप Paytm bank account देख रहे हैं, इसमें जो मेरे फ़ोन में दिख रहा है यहाँ पे, अगर आपको इसको सेविंग अकाउंट जो इसमें होता है ये वाला, इसको आप कैसे क्लोज़ करेंगे। अगर आपको क्लोज़ करना है तो बहुत ही आसान तरीका मैं दिखाने वाला हूँ इस video में, तो बने रहिए मेरे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको यहाँ पे जो फ़ोटो दिख रही है लेफ्ट हैंड साइड में थ्री डॉट्स, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं twenty four into seven help and support है, इस, इस सेक्शन में क्लिक कर लेना है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ऐसा एक नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको व्यू ऑल सर्विसेज यहाँ पे सेलेक्ट करना है। इस पर जो आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा आगे बढ़ना है और यहाँ पे आप देखिए सेविंग बैंक अकाउंट, तो इस पर हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये ओपन हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे हमारे को ऑप्शंस मिल गया है। आपको इनमें से किसी में से भी किसी में से भी नहीं, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है issue with my saving bank account. यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे ऊपर ही है इसको issue with my saving account, तो इस पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फिर से नया एक नया पेज आ गया है। तो यहाँ पे आपको देखना है कौन सा आपको अपना सिलेक्शन करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं I want to close my saving account, तो इस सेक्शन को आपको इसमें क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद एक इतना बड़ा पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे पूरा जो आप Paytm वाले आपको क्या सर्विसेज दे रहे हैं और ये कितना आपके लिए फ़ायदेमंद है, ये सब इसमें बताया गया है। तो आप अगर आपको अगर क्लोज़ करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एस एम एस अज, इस पर आपको सेलेक्ट, इसको आपको क्लिक करना है। तो इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या रीज़न से आप सेविंग बैंक अकाउंट क्लोज़ करना चाहते हैं, तो यहाँ पे मैं बेस्ट तरीका बोलूँगा, I do not require multiple bank accounts, I do not see any benefits of using Paytm banks, और यहाँ पे I do not I want to update account number same as my new mobile number. यहाँ बहुत सारे ऑप्शन है और यहाँ पे लास्ट में अदर ऑप्शन है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा I don't I do not require multiple bank account, तो इसको सेलेक्ट कर ले आप। तो इसको मैं सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे देखिए आप डिक्लेरेशन है यहाँ पे, इस पर टिक करके बॉक्स पे और आपको सबमिट डिटेल्स कर, कर देना है। तो इसमें मैं कर दिया हूँ। तो यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है, ये देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरा टिकट राइज हो गया है, यहाँ पे टिकट राइज हो गया है। यहाँ पे आज का डेट भी है सत्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस। तो यहाँ पे मेरा टिकट नंबर, तो आपको इस ये जैसा ही आपको ये होता है तो यहाँ पे आपको एक इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है और उसके बाद आपको क्या होगा कि अभी आप मैं आपको समझाता हूँ बैंक अकाउंट क्लोज़ कैसे होगा। यहाँ पे आपने टिकट राइज कर दिया तो इसे कुछ समय के बाद हो सकता है कल परसों आपको Paytm के तरफ से आपको एक फ़ोन आए या मैसेज आए, जो भी आए, वो लोग आपको कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे और आपको समझाएंगे कि देखिए Paytm के साथ ऐसा ऐसा आपको बेनिफिट मिल रहा है, ये सब बोलेंगे। अगर आपको क्लोज़ करना है तो आप उनको बोल सकते हैं सीधा सीधा नहीं मेरे क्लोज़ करना है, तो वो लोग आपको एक लिंक देंगे। उस लिंक के थ्रू जाके आपको पूरा बैंक अकाउंट का डिटेल्स और आपका पर्सनल डिटेल जो भी रहेगा वगैरह वो सब आपको वहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद कुछ समय के बाद आपका बैंक अकाउंट क्लोज़ हो जाएगा। तो अभी हम देख लेते हैं गो टू होम करके यहाँ पे मैसेज, मेरे को अभी मैसेज तो अभी नहीं आया क्योंकि अभी अभी टिकट राइज किया हूँ। और यहाँ पे जो भी आपके साथ कम्युनिकेशन होगा Paytm वालों के साथ, तो यहाँ पे आपको शो होगा ईजिली, आप देख सकते हैं। और अगर आप अगर ट्रैक करना चाहते हैं आपका टिकट कहाँ है, तो वहाँ पे फिर से आप क्लिक करेंगे और इस सेक्शन में सबसे नीचे twenty four into seven help में क्लिक कर लें। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं your recent tickets, यहाँ पे आप देख सकते हैं यह मेरा टिकट ओपन में है, तो उसी पेज पे हमको आ गया। ठीक है। सो फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से हमने सीख लिया Paytm bank account कैसे क्लोज़ करना है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, फिर मिलते हैं अगले video में।
आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ, आप थोड़ा सा मार दीजिए, मार दीजिए, एक बार मार दीजिए।